Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech YouTube channel. मैं हूं तस्कीर और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं asset customization का ऑप्शन जो हमें मिलता है फेसबुक एड्स में, जिस वक्त हम अपना कैंपेन क्रिएट कर रहे होते हैं। तो ये आखिर asset customization क्या है, इसे हमें कब ऑन करना चाहिए, कब नहीं ऑन करना चाहिए और ये किस तरीके से हमारे कैंपेन के प्लेसमेंट्स को अफेक्ट करता है। तो सीधे चलेंगे सबसे पहले लैपटॉप स्क्रीन की ओर, ताकि एक बार मैं आपको ये दिखा दूं कि ये फीचर हमको दिखता कहाँ है एड्स में। उसके बाद आप अच्छी तरीके से समझ जाएंगे कि किस तरीके से काम करता है। क्विक वीडियो है, बहुत जल्दी कवर करेंगे हम लोग इस टॉपिक को। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैं अभी कैंपेन्स वाले सेक्शन में हूँ, ठीक है। यहाँ पर मेरा एड्स मैनेजर ओपन है और मैं कैंपेन्स वाले सेक्शन में हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और एक बार एक डेमो सा कैंपेन सेट करते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर वो ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ब्रांड अवेयरनेस को क्लिक कर देता हूँ। ब्रांड अवेयरनेस को मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया, ठीक है। अवेयरनेस में ब्रांड अवेयरनेस इसको कर देते हैं हम लोग कंटिन्यू, ठीक है। ये हमारा कंटिन्यू हो गया। अब इस सेक्शन में आप जब प्लेसमेंट्स के पास जाएंगे, यहाँ पर प्लेसमेंट्स वाला ऑप्शन आप जब देखेंगे तब आपको यहाँ पर asset customization दिखाई देगा, राइट। सो मैं आ जाता हूँ यहाँ पर प्लेसमेंट्स वाले सेक्शन में, ठीक है। सीधे मैंने यहाँ पर क्लिक किया है प्लेसमेंट्स वाले सेक्शन में और इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखता है ना एडिट प्लेसमेंट्स का। एक तो ये ऑटोमेटिक प्लेसमेंट्स होते हैं जहाँ पर जो है फेसबुक एड जिस भी तरीके से समझता है, रिकमेंडेड यही है कि आपको अगर नहीं कर, आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आपका एड किन किन प्लेसमेंट्स के ऊपर दिखाई दे तो आप ऑटोमेटिक प्लेसमेंट सेलेक्ट कर सकते हो। बट अगर आप थोड़ा सा कस्टमाइजेशन चाहते हो तो आपको एडिट प्लेसमेंट्स पे जाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, select all placements that support asset customization, ठीक है। इसको अगर आप चेक करेंगे, जैसे ही मैंने इसको चेक किया, आपने क्या देखा, यहाँ पर इंस्टाग्राम जो है इंस्टाग्राम जो है वो ऑफ हो गया, ठीक है। वापस मैं इसको फिर से हटाता हूँ, एक बार देख रहे हैं आप, इसको मैं रिमूव करता हूँ, यहाँ पर टिक हो गया। यानी कि जो चार प्लेटफॉर्म जहां पर हमारी एड दिखती है वो कौन कौन से प्लेटफॉर्म है, Facebook, Facebook audience network, Instagram और फेसबुक मैसेंजर, ठीक है। चार प्लेटफॉर्म से हमारी एड दिखेगी। लेकिन जैसे ही मैं asset customization सपोर्ट वाले प्लेसमेंट्स को सेलेक्ट करता हूं, हम क्या देखते हैं कि इंस्टाग्राम यहां से ऑफ हो जाता है। अब हमारा जो एड प्लेसमेंट है वो केवल इन तीन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर होगा, इंस्टाग्राम के ऊपर नहीं होगा। बात समझ में आई? तो ये जो हमारा एसेट ऑप्टिमाइज कस्टमाइजेशन है, ये एक्चुअली होता क्या है, या ये प्लेटफॉर्म जो कह रहा है कि ये asset customization को सपोर्ट करते हैं, कुछ प्लेटफॉर्म asset customization को सपोर्ट नहीं करते हैं। इसका मतलब ये है कि सपोज करते हैं कि आप जो भी इमेज अपलोड करते हो यानी जो भी एड आप अपलोड करते हो, ठीक है, वो एड कुछ सेट डायमेंशंस में होगा, ठीक है, बट अलग अलग प्लेसमेंट्स में अलग अलग डायमेंशंस होती हैं। जैसे स्टोरी की डायमेंशंस अलग हो गई, ठीक है, पोस्ट जब आप कर रहे हो तब डायमेंशंस अलग हो गई, किसी और जगह पर दिखाई देगा तब डायमेंशंस अलग हो जाएंगी, ठीक है। तो इसका सपोर्ट यानी कि asset customization का सपोर्ट का मतलब हुआ कि आपने एक जो डायमेंशन डाली है, ठीक है, जो भी फोटो डाली है उसी को रिसाइज करके ये टूल या ये सॉफ्टवेयर या फेसबुक उसी को रिसाइज करके अलग अलग जगहों पर यूज कर लेता है।
तो ये काम फेसबुक में हो जाएगा, ठीक है, फीड में दिखता है या कहीं दिखता है तो ये काम फेसबुक में हो जाएगा, ऑडियंस नेटवर्क पे भी ये काम हो जाएगा, मैसेंजर पे भी ये काम हो जाएगा। लेकिन क्या ये काम इंस्टाग्राम पे होगा? नहीं, इंस्टाग्राम पे ये काम नहीं होगा। इंस्टाग्राम asset customization को सपोर्ट नहीं करता। इसका मतलब अगर आपने एक फोटो डाली है, ठीक है, तो उसको रिसाइज करके या उसको री जो है शफल करके किसी भी तरीके से उसमें जो कस्टमाइजेशन है उसको करके वो अपने दूसरी जगह पर नहीं प्लेस करेगा उसे, ठीक है। सो ये एक छोटा सा ऑप्शन है, बट आपको पता होना चाहिए, इससे और ज्यादा एक्यूरेसी आती है, ठीक है। अगर आपकी इमेज ही क्लियर नहीं होगी, इमेज क्लियर का मतलब कि अगर इमेज की डायमेंशंस नहीं ठीक होंगी, इमेज का जो लेआउट है वो नहीं ठीक होगा, तो प्रॉब्लम होने वाली, ठीक है। इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो जो भी प्लेसमेंट्स है वो asset customization को सपोर्ट करने वाले प्लेसमेंट्स होने चाहिए, राइट। सो अभी इंस्टाग्राम asset customization को सपोर्ट नहीं करता है, इसके लिए आपको अलग टाइप की डायमेंशंस की इमेजेस जो हैं, जो भी जिस भी तरीके की उसके पास स्पेस है, चाहे स्टोरीज की हम बात करें, फीड में भी अलग अलग डायमेंशंस की इमेजेस जाती हैं, जैसे लैंडस्केप जाएगी, ठीक है, पोर्ट्रेट जाएगी और स्क्वायर जाएगी, तो आपको अलग अलग डालनी पड़ेगी, ठीक है। asset customization वो सपोर्ट नहीं करता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखा कि asset customization क्या होता है, यानी कि फेसबुक में जो asset customization का सपोर्ट है वो किस तरीके से काम करता है अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन की बेल को दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.